Hello friends, welcome back to the next video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग physics class twelfth chapter number four यानी गतिमान आवेश और चुंबकत्व, मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, इसका very very important objective questions को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। दोस्तों, इससे पहले हम लोगों ने Physics class 12 का चैप्टर नंबर वन से चैप्टर नंबर थ्री तक का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को कवर कर चुके हैं। आज हम लोग चैप्टर नंबर फोर का कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चुंबकीय बल क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है। चुंबकीय बल क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ। ऑप्शन नंबर ए है वेबर, ऑप्शन नंबर बी है टेस्ला, ऑप्शन नंबर सी है गॉस और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं, यानी कि नन ऑफ दिस। तो अगर आपको आंसर आप देना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि टेस्ला। चुंबकीय बल क्षेत्र का एसआई मात्रक टेस्ला होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन करा है, किसी ऊर्ध्वाधर तार में विद्युत धारा का प्रवाह नीचे से ऊपर की ओर हो रहा है। यदि किसी इलेक्ट्रॉन पुंज को क्षैतिज तार की ओर भेजा जाए तो उनमें विक्षेप होगा, उनमें जो है डेविएशन कितना हो, कैसा होगा। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ऊपर की ओर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, वेग वी वेक्टर से चलते आवेश क्यू के कण पर चुंबकीय बल का व्यंजक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जिसमें भी वेरी इंपॉर्टेंट आपको लगाया था उसको आप इंपॉर्टेंट मानेंगे। तो वेग जो है वी से चलते आवेश क्यू के कण पर चुंबकीय बल का व्यंजक यानी कि फॉर्मूला कौन सा हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Q B vector cross V vector, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण यानी कि मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक इंडक्शन का एसआई मात्रक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि tesla. Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण की विमा है। तो विमा की अगर बात करें यानी डायमेंशन की बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा right answer option number A यानी कि option number A is the right answer, यानी A inverse M L naught T inverse two, या फिर यहाँ से एल को हटा भी सकते हैं, A inverse M T inverse two ऐसा भी बोल सकते हैं। तो आप ज़रूर इन क्वेश्चंस को ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, लंबे सीधे चालक तार से आई एम्पियर धारा प्रवाहित होने से इससे आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र होता है। यानी कि अगर कोई लंबा सीधा चालक है उस तार से आई एम्पियर धारा प्रवाहित होती है और आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे समझ लीजिए जो ये एक फॉर्मूला टाइप का ही है क्वेश्चन, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि two mu naught I upon four pi R, two mu naught I upon four pi R इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, एन समान फेरों वाली तथा त्रिज्या आर की एक वृत्ताकार धारावाही कुंडली में धारा आई स्थापित है तो इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान होगा। ये भी फॉर्मूला टाइप का क्वेश्चन है, इसमें फॉर्मूला ही बताना है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि mu naught N I upon two R. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर त्रिज्या और एन फेरों वाली किसी वृत्ताकार कुंडली जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है उसके केंद्र पर चुंबकीय प्रेरण समानुपाती होता है, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि आई और वन अपॉन आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यानी कि समानुपाती होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Next question very important question है, कह रहा है एक पाँच टेस्ला वाला चुंबकीय क्षेत्र का चुंबकीय फ्लक्स घनत्व बराबर होगा, यानी किसके बराबर होगा। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पाँच वेबर पर मीटर स्क्वायर, पाँच वेबर पर मीटर स्क्वायर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, विद्युतीय धारा, विद्युत धारा धारण करने वाले एक सीधे लंबे तार के समीप किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र अनुक्रमानुपाती होता है यानी कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि दूरी के व्युत्क्रम के, दूरी के व्युत्क्रम के अनुक्रमानुपाती होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, दो समांतर तारों में विपरीत दिशाओं में धाराएं प्रवाहित होती है तो वे क्या होंगी। तो दो समांतर तार है उसमें विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है तो उनमें क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एक दूसरे को विकर्षित करेगी, यानी कि अलग अलग दिशाओं में हो रहा है, इसका मतलब एक दूसरे को क्या हो रही है, विकर्षित करते हैं। नेक्स्ट है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके बोर्ड एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कह रहा बायो सावर्ट नियम, बायोट सावर्ट लॉ का गणितीय रूप है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 99% चांस होता है आपके एग्जाम में पूछे जाने का। तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि D B equal to mu naught I D L cross R upon four pi R cube, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है चल कुंडली गैल्वेनोमीटर यानी कि एमसीजी के बनाने का सिद्धांत है, एमसीजी के बनाने का सिद्धांत है यानी किस सिद्धांत पर यह कार्य है। तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि चुंबक का धारा पर प्रभाव, चुंबक का धारा पर प्रभाव इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है चल कुंडली गैल्वेनोमीटर यानी एमसीजी में पठित धारा का मान समानुपाती है, यानी किसके समानुपाती होता है उस पर धारा का मान। तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि विक्षेप थीटा के, थीटा में जितना भी डेविएशन हो रहा है, विक्षेप हो रहा है, बदलाव हो रहा है, उसी के समानुपाती होता है धारा का मान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है समान संकेतों में चल कुंडली गैल्वेनोमीटर यानी कि एमसीजी की धारी धारा सुग्राहिता का मान होता है। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि N B A upon C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है चल कुंडली गैल्वेनोमीटर यानी कि एमसीजी की धारा सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है, तो कैसे बढ़ाई जा सकती है? तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चुंबकीय प्रेरण और कुंडली के क्षेत्रफल के गुणन को बढ़ाएंगे अगर तो हो जाएगा एमसीजी की धारता धारा सुग्राहिता क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है गैल्वेनोमीटर में शंट का व्यवहार किया जाता है। गैल्वेनोमीटर में शंट का व्यवहार किस लिए किया जाता है दोस्तों? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो राइट आंसर बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अधिक विद्युत धारा के कारण उसे टूटने से बचाने के लिए। अगर अधिक विद्युत धारा है अधिक तो उसको टूटने से बचाने के लिए शंट का यूज़ किया था। वेरी इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है जब जी प्रतिरोध वाले गैल्वेनोमीटर को एक शंट एस के समांतर जोड़ा जाता है तो परिपथ के प्रतिरोध में होने वाली कमी होती है, कितनी कमी हो जाएगी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि G square upon S plus G इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों जी प्रतिरोध वाले गैल्वेनोमीटर के समांतर में एस प्रतिरोध का शंट लगा हो तब शंट से प्रवाहित धारा होती है। तो चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिया हुआ है। यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि G upon S plus G I, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है समान संकेतों में गैल्वेनो गैल्वेनोमीटर कुंडली से प्रवाहित धारा होती है। समान संकेतों में गैल्वेनोमीटर कुंडली से जो प्रवाहित धारा होती है, करंट होती है, उसका क्या वैल्यू होता है? तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि S I upon S plus G इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक गैल्वेनोमीटर एक गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी है, गैल्वेनो गैल्वेनोमीटर से मुख्य धारा का आई वन परसेंट प्रवाहित होगा यदि शंट है। एक गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध क्या है, जी है, गैल्वेनोमीटर से मुख्य धारा का एक प्रतिशत प्रवाहित होगा यदि शंट है। यदि शंट कितना होगा तो मुख्य धारा का एक प्रतिशत ही प्रवाहित होगा। तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा right answer option option number B यानी कि G upon ninety nine, G upon ninety nine इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक गैल्वेन एक गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी है, इसमें एस ओम का शंट लगाया जाता है, इसके श्रेणी में कितना प्रतिरोध जोड़ा जाए कि मुख्य परिपथ में धारा का मान अपरिवर्तित रहे, यानी कि कोई भी उसमें चेंजिंग बदलाव नहीं हो। तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि G square upon G plus S, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। कह रहा है एक गैल्वेनोमीटर को आमीटर में बदलने के लिए जोड़ा जाता है। एक गैल्वेनोमीटर को अगर हम अमीटर में बदलना चाहते हैं चाहें तो उसको किस तरह से जोड़ा जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि समानांतर में निम्न प्रतिरोध। समानांतर में निम्न प्रतिरोध में अगर जोड़ेंगे तो हो जाएगा गैल्वेनोमीटर वो अमीटर में बदल जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको आप कॉपी में नोट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है एक गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में परिवर्तित किया जा सकता है यदि जोड़ा जाए। एक गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में हम कैसे बदलेंगे, तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध। श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध से हम गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में जोड़ सकते हैं, और अमीटर में अगर जोड़ने जोड़ने के लिए कहेगा तो हो जाएगा समांतर में निम्न प्रतिरोध। समानांतर में निम्न प्रतिरोध यह अमीटर में बदलने के लिए होगा, और वोल्ट मीटर में बदलने के लिए श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध हो जाएगा। आप इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट है दोस्तों, एक वोल्ट मीटर को अमीटर में बदला जा सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक वोल्ट मीटर को अमीटर में कैसे बदला जा सकता है, तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसके समांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध को जोड़कर। इसके समांतर क्रम में अगर हम निम्न प्रतिरोध को जोड़ देंगे तो वोल्ट मीटर जो है वो अमीटर में बदल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध होता है, तो अमीटर है यानी कि करंट मापता है वो, तो क्या हो जाएगा, यानी कि इसमें होना चाहिए ट्वेंटी सिक्स नंबर का आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शून्य। अमीटर जो है उसका एक आदर्श अगर आइडियल अमीटर है तो उसका प्रतिरोध बिल्कुल ही क्या होना चाहिए, जीरो, यानी कि शून्य होना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है, तो अमीटर का जस्ट अपोजिट हो जाता है वोल्ट मीटर, यानी कि इसका अगर प्रतिरोध की बात करें आदर्श वोल्ट मीटर का तो इसका प्रतिरोध हो जाएगा अनंत, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे एक वोल्ट मीटर प्रतिरोध आर ओम एवं मापन परास वी वोल्ट है। इसका मापन परास एन गुना बढ़ाने के लिए इसके श्रेणी में जोड़ जोड़े जाने वाले प्रतिरोध का मान है। तो चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिया हुआ है। यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एन माइनस वन multiply R, N minus one multiply R इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, एक आमीटर का प्रतिरोध आर है तथा मापन परास आई है, इसका मापन परास एन गुना बढ़ाने के लिए समानांतर क्रम में जोड़े जाने वाले प्रतिरोध का मान है। तो 29 नंबर क्वेश्चन में इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि R upon N minus one इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, दो कुंडली इस प्रकार रखे गए हैं कि उसके तल एक दूसरे के समकोणिक यानी कि 90 डिग्री का एंगल बना रहा हो और एक ही केंद्र है। यदि प्रत्येक कुंडली में समान धारा प्रवाहित है और प्रत्येक से समान चुंबकीय क्षेत्र बी उत्पन्न होता है तो परिणामी बल का परिमाण, परिणामी क्षेत्र का परिमाण होगा, परिणामी क्षेत्र का परिमाण होगा। तो कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करेंगे तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि under root B, under root, under root two B यानी कि रूट टू बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है एक साइक्लोट्रॉन में कण द्वारा प्राप्त महत्तम गतिज ऊर्जा है। एक साइक्लोट्रॉन में कण द्वारा प्राप्त महत्तम गतिज ऊर्जा मैक्सिमम जो है काइनेटिक एनर्जी कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Q B R whole square upon two M इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने physics class twelfth chapter number four का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का पार्ट वन हम लोग कवर कर चुके हैं। इसके बाद हम लोग पार्ट टू कवर करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।